What's up everybody and welcome to another photoshop tutorial और आज हम जानेगे कि हम कैसे awesome logo बना सकते हैं अपनी image से तो चली show करते हैं तो सबसे पहले आपको अपनी image खुनी है यहां से मैं यह image को लिखो है उसके बाद आपको अपनी image सर्ट करने है आप इसमें quick selection tool का भी use कर सकते हैं या pen tool का भी use कर सकते हैं या quick selection tool का भी use कर रहा हूं है अबर आपने अपनी image खुर्ट कर ले हो तो फिर उसके बाद आपको mask grade करना है आपकी image का पिर move tool की मदद से आप अपनी image को लिए जहां पर आपको लाना या आप वही पर उसे upgrade का सकते हैं तो आपको एक new layer बनाने है लिए को अपनी image ही निचलाइए pen tool की मदद से white color filter करतीजी and then आपको brush search करीजे तो यहां पर आपको वापस black color search करना है उसके बाद आपको अपनी त्रिशून स्रट करके यहां पर मैं burn tool का use कर रहा है आपको अपनी वापिश में स्रट करनी है उसके बाद burn tool का use करना है एक बार यहां उसके बाद आपको जाना है अपनी image रख करनी है इसको आपको background अड़ागा है Ctrl-C copy उसको आपको त्रिशून image रख करने भी ब्लैक इबाइट हो जाईगा उसके बाद Ctrl-C to resize it इसके बाद आपको अपने blending options के इंच रहना है इसक्रीन के इसके बाद आपको बूसरे image को बीजिए मैं यहाँ पर दूसर इमिज को रहा हूँ आप एक कभी बसो को का जाप आपको आपको सिर्स करका मैं अपने इन है कर रहा है करने इसक्रीित इर प्लीक को आपको आपको अपर टेक्स्ट यूज करना है आपको यूज कर दो आपको एगला है